उसके बार बिट्टा पार्ट्ट्व करना है बार टू में अब्धी पर्दर इसके सब पार्स है तरह तो यह बोगे इसको हम बीफ में देखेंगे पैधा आपका विजूल और्ट और टेखनी से जिसमें थर्टी परषट में से वेह कुण औरनी हैं पहले और स्ट हैंगे उसके बाइब प्रेस में पर्टेशन में घूर्ज हैं यह पर मोस्की जो में ट्यू सम्हाइं वह आपके पहले हैं उसके बाद अपका त्र टॉपिक है वाकि यह लास वारी असान है ठीक है अपने आज को तोपिक हम स्टार्ट करें बहुत इंपोर्टेंट इसमें से कफी हमसी कुछ आने वारे हैं तो इसमें आपने पराइस को कॉंशिस होके लिसन करना है अच्छे बेटा हमारा पहला पाउट क्वलीट वोट चुका है सेकंड पाउल की तरह मुव करते हैं अब सेकंड आप में फॉर्दर हमारे पास पांस को टोपिक है जिसमें आज करेंगे पहला हमारे पास है बेसिक डिराइंग और पेंटिन टेक्निक्स के वाले से बताया क्या होती है कि हमारे पास दो पॉइंट मिलती है अपस में आपस में मिलती है तो एक बन जाती है लाइन का अब में क्या इंपक्ट है हम वो देखेंगे और बिटा इसमें सेमसी गूस आने हैं अपने बड़ा कोश्चिसों के लिसन करें परपस हम देखते हैं लाइन का लाइन साफ फंडामेंटर इंग क्रेटिंग शेप हमें यह शेप भी बनाता है लाइन के जरीए मैंने को बता रहा था कि से बनते हैं एक पॉइंट से हमसी पॉइंट पर एंड करें तो ये हमाई पास एक शेंप बन जाती है ठीक है टेक्सटर क्या होते हैं कि ambition होता है प्रवार होते हैं तो बेल हैं इसंगा हैं टिक्टर आप से यहां पर यहां पर जाती है ने आप होती है काफी तरह के आके देखेंगे लाइन के वाले से तो अगे होजेंड्र होती है है हमाले पास vertikal होती हैै करवट होती है कि जिख Hop핑 झाल citizen अप्राइड लैंस बड़ा इस आ होती जो के heavon वहां होग सॉ हो एह और निकिव ठोन तो आपको जो है ना आपको हिंट देते का आपने डिक करना तो जिए क्या होती है और पस यह हो गई है और अब देगले लेंस हैं वर्टिकल लेंस में पास यह होती है बिल्कुर सट्रेट और होईजेंटर यह वाली होती है ठीक है अब समय लगी यहां पर अच्छा बिटा यूजर्स देखनें डिजाइन के पर इंपोर्टन रहे यूजर्स में से लाजमी आपने सारे यूजर्स जो रहा होता है यानिकि एक लाइन के साथ जो है न वो बिटा यहां पर लाएंज जो है वो डिरेक्शन exclus के अर्मूर्र को को कर दिए हमें कर वारी होती है और जो धम नाइस होती है हम में करें को आज करते है खक हमारे पास ना कर मासे हमाने तो इमेंशन होती है अब रिट ऑंधर ना और बीजाए melted होती है बापको फिर्क्रण हो ऊचैज के वाप फ्र फिर्क्राइब घलम पर ऐसते हैं थे को देखें तो मई पूसे हैं आपका क्यूबस है तो यह हमाई पर जो है आपका आरें फोर्म के अंदर इंपॉर्टर निसका किया है इंपाट किया है के डिजाइन मे शेप और यूजडु सींपल विजॉया अईटेटी चैप जो है एक विजुवाइट अब यहां पर ऑगर दिबा ना तो यह से दिबा नी बनावा ठीक है अब हम इसमें जो है ना वेडियेशन एड़ करेंगे अब हम इसको त्रीटी में लेकर जाएंगे फिर यह ना हमें विजुआ इंपक्त देगा अदर्वाइस हमें जाए बिलकुल यह नहीं देगा ठीक है और यह असल बोक्स नहीं है हमने जह है बोक्स करीबापनाया वाएं यह हमार पास जाए अ उसी विजुआ अडेंटिती में और वह गीविंगा रियालिस्टिक इंप्रेशन इन आठ करती है यानि कि जो फॉर्ण जो मैं पास शेडिटी तो कर रही होती है विजुआ की जो चीज हमें दिखे यह बहुत हमें दिख रहा है ठीक है लेकिन जो फॉर्म सोती है वो उसी म करी होती है और गिविंग रियालिस्टिक इंप्रेशन शो कर रही होती है अच्छे बिट आगे मैं पासा रहता है शेडिंग एंड हमें पर टॉनल वैल्यू अब यहां पर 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 देखते हैं कि एस डफ्ट क्रेटिंग करेंगे ना तो इसके होड़ साथा रियालिस्टिक भी क्रेट करेंगी उसके बाद हमाँ पर टेक्निक्स होती है शेडिंग की उसमें हमाँ पास आ जाया थे पहले हैचिंग हैं एक प्कूल या लगा रहे ना उसके अब यह हमारे पर हैचिंग में आएंगा अब इसी हम क्रॉस कर जाए पहले हमने बेंदे वर्टिकल लाइंख लगा रहे एक ही सिम्टमिंड जो चाहा रही थी लाइंच वह हमाई पास होंगी तो वो क्रोस करते तो वो क्या होंगी को सीचिंग उसके बाद स्टीप्लिंग hadn't क्या होती है उसके बाद स्टीप्लिंग में अभ कर दो हम इधर से इसको स्कूरस करना स्टी शूरु कर दें तो relying में आएगा उसके बेदिक कर णeltा जो चो हमारे बेंड हो जाती है थीक है तो यह पास इस तांकि टैक्निश हैं इंट टोनर वैल्यो की उसके पारा एंडेस्टेडिंग वैल्यू हमारे पास मैंने बताया। कि अगर हम ना एक ना अगर हम जो है बोल को देखें ठीक है या फिर हम जो है कोई भी एक्जेम्पल देख सकते हैं इसमें जैसे अगर अगर सन को देख लें तो सन भी जो है ना ठीक है रात के टैम अगर आप देखें ना जान को तो जान भी जो है ना यहां से वाइट और वैंवाइट अबहीं जो है की अब एक में पहसा करने तौप है покरत प्रृफब थे क्लार इट करने तौक्षेद के वर्फब और हम सब्सक्राइब सेग्द में नहीं में उस वक्षण कि आप का शाइन होता है उसको अपने शाइन भी करना होता है भी आप कलरिंग में काफी जीज़े आप कर आ जाती है अब इसमें बटा आगे अंडेसेंडिक वैल्यू को देखते हैं वैल्यू हाइट हाइटनेस और डाकनेस इस क्रूशियल फॉर क्रेटिंग हाइलाइट एंड शैड यहां पर अब्जेक्ट वेट हमें वेट भी इसका महसूस हो रहा था इससे बिटा जो वैल्यू होता है वो हमारे पर स्लाइटनेस और डाकनेस को शोकर वारा होता है आगे मूफ करते हैं आगे बिटा हमारे पर परस्पेक्टिव आ रहे यह बरा इंपोर्टन टोपिक है इ जैसे एक परसन है वो यहां पर ना खरlden अब यहां से बोना देख रहा है इधर से छो नचाने सबते हैं तो वह जिस एंगल से यहां से देख अब यह जन की यहां से देख पोजन नपनेगा. झाल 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 झाल. झाल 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 झाल. झाल झाल. दो झाल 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 baikी। झाल के प्यूआ झाल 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 झाल. अगर यहां पर एक परसन है ना तो वो इस एक यहां पर इसकी आई है अब यहां से वो एक कुरसी को देख रहा है ना तो वो जिस एंगल से देख रहा होता है उस एंगल से वो डुरा कर रहा होता है आपका डिजाइनर आपका आर्टिस्ट ठीक है अब जैसे यहां पर यह इस tuНе से वह डिजाइन करेगी लेकिन वह और इस को बैंड सी को वो यहाँ से दिए अब जो उसको कुरसी नजर कहा तक, कहाँ तक आएगे वो उसको यहां से यहां तक यहाँ झाएगी लेकिन यहां वो इसको बैंड Alexa करेगश吧 तो यह को वो हुआ यह हुटा कर देका थीरूरत की अन्यूंट सब्रूद में जो हणती हदे इस हैं इस पर हमारे पास बिटा चूह पास तक हमारे जिसमें यहuiten आपको आपको डिजाइन भी दिखाता हूं उसमें आपको समझाता हूं पर्सपेक्टिव इसकी इंग्रेटिंग हमारे पाइस ग्रेटिंग स्पेशल डेप्ट इंट ड्राइंग्स अब यह जो बिल्डिंग है अब यह जो बिल्डिंग है यहां पर अगर एक परसंट इदर को खड़ा है ना से जो बिल्ड यहां से देख रहां तो इद्डेर सी यह Airport इसका अध्याद पर अगर फिर यहां से अ क्यांग्स one यहां से और हैं आप ड्रा करें होते हैं अब इसके बाद आगे हम कर जाते हैं अच्छा बेटा अच्छा आगे हमारे पास आजाता है कलर थूरी हमारे पास एक प्राइमर कलर्स होते हैं होते हैं एक हमारे पास होते हैं उनसे मिल कर तो काफी बाकि अपकी कलर्स होते हैं यह अपने होते हैं जैसे रैड कलर है अब बैटा इनसे जो है ना आपकी बाकी कलर्स नहीं बनते हैं लेकिन जो है बाकी कलर्स में इसमें यह जो आपके बाकी होजाते हैं औरिंज है ग्रीन है पर पले अब यहां पर नहीं बनते हैं उसके बार आपके टटरी कलर्स हैं कि क्रेटिड बाय मिक्सिंग प्राइमरी एंड सकेरी कलर्स को कि मिक्स कर रहे होते हैं उसके बाइंड अर्ट डिजाइन करते हैं मजीड रवारे होते हैं उसमें मजीड यूनिकनल को एड़ करके अब कंप्रेमेंटरी और चरीडिक तो शचीम को रिएक बनास अंग डिखना कि अपनी होता है कि हम जाइन राइड कलर को यूज कारे होते हैं अनलोग और कॉंपलिमेंटरी मैं पास होता है जिसमें बस्ट मेंच चीज़ा कि जाइड राइड कलर सिप्क टेक्ड़ तो जी पेटा नेक्स मारे पास आ रहा है अच्छा बेटा मेरी वास के लिए है तुमाम सुनसे पर लेकर अच्छा बेटा तुमाम सुनस का वास के लिए रहा रही है चार बुक्स में रिप्लाय करें अच्छा बेटा हमारे पास नेक्स आज़ेता है वाम वियर स्कूल कलर्स अब वाम करेंस बला कुन कौन से होते हैं वाम करेंस होती हैं यह पस खत्म होने लगए आगे आपकर नेक्स टोपिक आप चार पांच टोपिक हैं तो लेकिन बेटा यह बड़े इंपोर्टन्ट आप इसमयां आ रहे हैं इसमयत से थर्थी बसन अपर इसम्य से आब करेंस भात कोella ہیں जिसमयाँ को बाटा यहीं हैं यह सारी मैं साभा बड़े हैं और ऑ्रेंज करें आ याञज्द को करा टांए आगे में ब्रश होती है एक ड्राइब रश होता है एक आपका वेट उन वेट होता है एक अपका स्टेप्लिंग होता है और लेजेंग अच्छा हो गया इतना याद रखना है इसमें पर सिंपल में याद रखें का स्ट्रिप्लिंग्र होता होता है कि काफ़ी टेंग बताया कि मैं उइस्टीन वीद्धाप कर बदाया जैसे हैं यह ढूर्टीन विर्म इन आयराल स्ट्रेंग अपन। को जो है ना इसमें आगे जो है आपको ब्लैंड के पता है यह होता है कि सब्सक्राइब विधाइन को पता लए जाएगा अब को आपको डिजाइन दुखाए तो असल होता है इस तरह कि जो है ना असल मार्कें जो है ना बाया हो रहे होती है अचा यह यह मैं पास्ट पिर जडिजाइन बने अब गलेजिंग बला क्यों होता है अप्लाइंग थे ट्रांस्प्रांट लेयर ओफ कलर अवरा डिराइड लेयर तु एड रिजनाश्टिक ते इमआप गलेजिंग होता है अगे हम जाते हैं जो ट्रांस्प्रांट होते हैं हमारे पास अगे हैं कंपोजिशन प्रिंसिपल से बैले सामने पहले पर लिया था सब्सक्रांब्र में यह हैंडिक पर जो हैं इस निप्स तो यह हमारे पास जो है अब इक स्क्राइब होगी इसना सब्सक्रांब्र यह पहले थे श्मेट के लिगा और वेट नहीं कोई किसमें होगेे समिट्री में अब बिटा यह होता है कि डिफरेंस इन वैल्यू कलर और टेक्स्चर मेंक्स अलिमेंस स्टैंड आउट अब बैटा जो में पर कंट्रास्ट होता है अगर ना कोई भी और बनाओं कोई भी और बनाओं जैसे हैं अब करना हमने लाइट पर हुआ है अब यह जो है ना कंट्रास्ट शो कर रहा है इसके लुक पता लग रही है तो यह कल जो कंट्रास्ट यह होता है कि आपके आर्ट में या आपके डिजाइं में डिफेंट करेंश का यूज होना ठीक है उसके बाँ मैं पास आदाता है रिद्धम एंड रैपिटिशन रैपिटिशन क्या होता है कि रिपेटिशन हार्मनी जुमापर रिपेटिशन होती हैं हम जहें कफी सारी जो है अनिके प्रोटेस्ट उसमें यूज करें होते हैं यानिक रिदम आप जैसे ड्रा करते जारें कि झिले हा रहा है रिपेटिशन एमट्sy प्रोटेशन होते हैं उसके युनाइटिउ यह होता है कि आप जो है ना उपने डिजाइन में मज़ीर्जा में हैंज्याएड करें होते हैं कलर बोर्स को यूज करते हैं इसको का लिए उन ऐसको हम देखते हैं हॉरीजंTI लाइ संट उफ काम स्टैबलीटी एंड रस फॉल्स दिए ओफन इवोक दा फिलिंग ओफ दा पॉरीजन ओर ग्रोंड बेस जो हमाई पास होता है विजन टलाइं उसका इंपक्ट होता है कि जो हमें जो हम को शो करा हुथा है स्टैबलीटी को और रस फॉल्स को इतना है यह दखें इस उसे से कि फिरिकांटी युल से लास्केप में युज़र अडिजर्व कोई कमोशिशन इंट देंड इंटेवल बेर्स एंड पाइज जो नाइब जिसमें आपकी स्पीड जो है ना मेडियम होती है ठीक है तो यह उसके बाद पिर आगे मुव करते जाते हैं 90 से जो हैं आगे फर्दर हंटर फिर 180 डिग्री स्पीड के सा जा रहे होते हैं जो वर्टिकल क्या होता है जो हमें सट्रेंट शो कर रहा रहा है जो हमें हाइट बता सब्सक्राइब होता है जो है आपको एकोल हो चुकी यानिके बराबर हो चुकी है ठीक है नहीं जादा डेज है नहीं यह जो डिजाइन होते हैं और में वर्टिकलाइज बहुत यूज़ और यूज़ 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 है इस तरह की यह बल्के सब्सक्राइब करने इस नहीं होंगी इंपक्ट किया है इसका जो हमाँ पास यह मोवंट को शो कर रहा होता है बिल्कुल ऐसा ही है एक्शन भी सब्सक्राइब करता है और डाइनरिजम को भी दे ओफन क्रिये टेंशन और एक्साइटमेंट में का कंपोजिशन फील एक्टिव ठीक है बिटा कॉमन यूज़ देखने हैं इंप्लोई टू कन्वें मोशन इन आर्ट लिका जो और के आर्ट में मोशन को क्रिएट करता है ड बनाएंगे फोटोग्राफी एंड ग्राफिट डिजाइन लीडिंग दा वीवर्स आई थ्रोड़ को पोजिशन आगे मुव करते हैं आके मैं पर स्कॉर्फ लैंस होती है जो कि इस तरह की होती है काव लैंस बिटा यहां पर कार्फ लैंस कन्वे हमाई पर फॉलिटी ग्रे इस तरह की होती है ठीक है इसका इंपक्ट यह है कि जिग्जाइग लाइंस क्रियेट एनर्जी जो कि एनर्जी को क्रेट करें होते हैं जिग्जाइग लाइंस अगर अगर हम ना एक अगर हम एक स्टैकर को देखें है तो अगर हम उसको तेज चलाएं तो बिटा वो कुछ इस तना से नहीं हो जाती ठीक है अगर हम बाइक को देखें अगर को देखें तो बिटा वो और हमारे पास क्योंते हैं जिक्रा लाइंस क्रेट इनर्जी को क्रेट करें होती हैं जब भी कोई चीज चीज हो जाती है उसके बाइन पास आता है अन्पेट टेबिलिटी और एंड इंटेंस्टी को भी शो करें होती है ते गिवा अग्रेसिव और शेयरिंग ते उसके बाइन यूज देखते हैं ऑफन यूज यूज तो इनर्जी को क्रेंट को आगे मारे पास आता है एजग नस अगे इंटेंस अटेबल फोर इंटेंस सेंसे एक्शन ओरियंटेट कंपोजिशिशन और तू ब्रेक अप हामने ठीक है इसमें इंपलाइड लाइस आर नोट रां डिर्क्री बट और सजेस्टेट्रों विजुज लूज क्यों सब्सक्राइड इन आव डाइस आई अपास इस तरह की होती है जो कि हमें लाइन शो कर रहे होती है लेकिन है नहीं है एक है तो यह में पर इंपलेंस होती है को में यूज देखने यूज तो डिर्क्राइड विवर्स गेस नेच्री थ्रोटर डिजाइन विडाइड और और विस लाइन ओफन फोटोग्राफी एंड कंप्लेक्स यह हमाँ पास बड़ा इसका रहा है ना इसका डेशेट और डिव्र डाइट यह होता है कि मैं भाट जैसे कि यह है इस तांसी ना बन जाए ठीक है यह ठीक है डाइड माइब पास डोटेंज आ ने एंडशेट पर डिवियों पर इंप्यूरत पर्मानेट बांडरी डियों सब्सक्राइब करते हैं इस पूरे पार्ट का तो नेक्स में पास है वह बिल्कु इसमें पास को डेफिनिशन है वह असान है मैं को इसली जल्दी में हम कवर कर देंगे पना मिनटर करते हैं अच्छे पीटर हमाँ पास आए अगे ठीक एंड फिल नाइस इंपेट ओफ ठीक एंड थीज इंपास आए नवे जोड़ कि टोपिक नहीं है कि हमें पतला क्या जाता है कि उनमें क्या थिजेंगे इसको अपने दीखर से कर लेना है अधिया उसके पाद हमेरे पास आया था इंपेक्ट ऑफ जिन नाइज़ आप डैलिके सोफ ए इन्ट इन टी टिखर यूज तो गैडर थिक एंड तिन आइस एप कंट्रास ठीक है जो कंट्रास को कर रही होते हैं ये इनका यूजर से है कंट्रास में पताया है डिफेंट करें से यूज करना एंड हरार्ची टू डिजाइं डिरेक्टली फोकस्टू स्पैसिफिक एरियाज